Welcome to your teacher classes और आज हम लोग बच्चों 12 अध्याय जन्म बाधा, ठीक है, हिंदी किसलय क्लास सेवन का पढ़ेंगे। तो जन्म बाधा का क्या अर्थ है ये सब मैं आपको लास्ट में जब हमारी कहानी खत्म हो जाएगी तो मैं इसका अर्थ आपको बताऊँगी और आपको इसका अर्थ अपने आप समझ में भी आ जाएगा। तो हम लोग चलिए शुरू करते हैं कहानी को। बबलू ने ही यह लीड फेंकी होगी। लीड मतलब जो पेन की रिफिल होती है, लीड। झाड़ू लगाते समय उसे खाट के नीचे मिली थी। खाट मतलब खटिया। तो जो ठीक है, लकड़ी का बना हुआ है खाट, ये जो बिस्तर है इसे खाट कहा गया है, ठीक है। खाट के नीचे मिली थी। अभी पूरी तरह खत्म भी नहीं हुई कि फेंक दी। क्या पूरी तरह खत्म नहीं हुई कि जो उसमें लीड है उसका जो इंक है वो अभी पूरी तरह रिफिल की खत्म नहीं हुई है। ऐसी ही फिजूल खर्चियों पर पप्पा नाराज होते हैं। मतलब पेन की रिफिल खत्म नहीं हुई है और लीड बबलू ने फेंक दिया है। ये कहकर एक कोई लड़की है जो इस बात को कह रही है, ठीक है। और इसी तरह की जो फिजूल खर्ची होती है इस पे पापा जो है, यहाँ पे पप्पा लिखा है, इसका अर्थ है पापा यानी पिताजी नाराज होते हैं। खैर जाने दो, अपना तो काम ही बना। कागज और लिफाफा पप्पा के झोले से निकाल ही चुकी हूँ, उनको पता नहीं चला, नहीं तो जरूर पूछते। तो इस लड़की ने क्या किया, अपने पिता के झोले में से एक कागज और लिफाफा निकाल लिया जो उसके पिता को नहीं पता चला, ठीक है। आगे देखते हैं। अब जल्दी लिख लेना है मुझे, देर करूँगी तो फिर मौका नहीं मिलेगा। यानी कि वो लड़की कुछ उस कागज पर लिखना चाहती थी। अभी माँ की आँख लगी है, माँ की आँख लगी है मतलब अभी माँ सोई है, जस्ट अभी सोई है, कुछ देर तो नहीं ही जागेगी। छुटकी भी माँ का दूध चूसते चूसते सो गई है। मतलब माँ के गोद में कोई छोटी सी बच्ची है जिसको वो छुटकी बोल रही है, वो माँ का दूध पीते पीते सो गई है। वह अगर जाग गई तो आफत है, उसे गो लादे फिरना होगा। मतलब कहने का अर्थ हो गया कि अगर वो उठ जाएगी तो यह जो लड़की है उस लड़की को छुटकी यानी उस बच्ची को लादे फिरना होगा, मतलब गोद में लेकर उसे उठाना होगा या उसको संभालना होगा। लादे फिरना होने का मतलब क्या हो गया, उसको गोद में लेके संभालना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर चित्र में माँ है, माँ जो एक छोटी सी बच्ची को गोद में लेते हुए सोई है और यह दोनों सोई हुए और इसी खाट के नीचे ये लड़की है जो एक लिफाफा और कागज लेकर कुछ लिखना चाह रही है। चलिए आगे देखते हैं, क्या लिखूं, कैसे शुरू किया जाता है। अच्छा लिख देती हूँ। प्यारे प्रधान, उह, यह प्यारे प्यारे, यह प्यारे व्यारे क्या लिखना, वह कोई बच्चे थोड़ी हैं जो, ठीक है। तब तो वो कुछ लिखना चाह रही है और वो सोचती है कि प्यारे प्रधान लिखूं, लेकिन उसे ठीक नहीं लगा तो फिर सोचती कि नहीं ये नहीं कुछ और लिखती हूँ।
परम प प में कौन सा ऊ लगेगा, बड़ा या छोटा? माँ को जगाकर पूछूँ, उह, उसे भी आता होगा और वह जग गई तो लिखना ही नहीं होगा। लिख देती हूँ कुछ भी। तो वो कुछ लिखना चाहती है, किसी शब्द को लिखना चाहती है, उसे मात्रा नहीं समझ में आती है तो वो सोचती कि मैं अपनी माँ से पूछूँ, लेकिन वो सोचती अगर माँ जग जाएगी तो मैं लिख नहीं पाऊँगी तो वो सोचती मैं लिख देती हूँ कुछ भी। तो नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट पेज का पढ़ते हैं। देखिए बच्चों, जब मैंने नेक्स्ट पेज यहाँ पलटा तो यह देखिए, बबलू ने ही यह लीड फेंकी होगी से लेकर लिख देती हूँ कुछ भी। ये जो मैंने अभी रीडिंग किया, यानी कि इस पेज पर, ठीक है, तो ये वाला पेज जो मैंने अभी यहाँ पर देखिए, ये वाला जो पेज अभी हमने ये जो पढ़ा है, इसी चीज को यहाँ फिर से क्या हो गया है, छप गया, ठीक है। यही चीज जो है यहाँ फिर से यहाँ से लेकर यहाँ तक छप गया है, तो यहाँ तक मैं नहीं पढ़ूँगी और हमें कहाँ से पढ़ना है, लेकिन से पढ़ना है, ठीक है। तो वही चीज जो आगे छपा हुआ था वो पीछे दोबारा छप गया है। तो चलिए यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। लेकिन गलत हुआ तो बात बिगड़ सकती, मतलब ये कहती है कि मैं कुछ भी लिख देती हूँ, तो फिर उसको कह, मन में कहती है लेकिन गलत हुआ तो बात बिगड़ सकती है। जिस लड़की को सही लिखना तक नहीं आता उसकी बात कौन सुनेगा, ठीक है। लेकिन लेकिन क्यों नहीं सुनी जाएगी मेरी बात, ठीक है। हिज्जे गलत हो पर बात तो सही है, जो हो लिख देती हूँ सीधे सीधे, ठीक है। तो वो कहती है कि अगर गलत हुआ तो तो फिर वो सोचती है कि जिसे लिखना नहीं आता उसकी बात कौन सुनेगा, लेकिन वो मन ही मन सोचती है कि वो उसकी बात क्यों नहीं सुनी जाएगी, ठीक है। भले वो गलत ही लिखे लेकिन बात तो वह सही ही लिखेगी, भले शब्द हो सकते हैं गलत हो, मात्राएँ गलत हो, लेकिन वो जो लिखेगी बात सही ही लिखेगी, ठीक है। ऐसा वो मन में ही सोचती है। जय माता रानी, और वह माता का नाम लेती है। जय गणेश जी, भगवान का नाम लेती है। और पड़ोस वाली हिना बात बात पर किन्हें याद करती है, हाँ या रब्बा, ठीक है। मुझे आज ये चिट्ठी लिखवा दो, लिखवा ही दो भगवान, मेरी कोई मदद करने वाला नहीं है, कोई नहीं। तो वह कुछ लिखना चाहती है और उसे समझ में नहीं आता कि वो किस तरह से लिखे, इसलिए वो भगवान का नाम, ईश्वर का नाम, रब्बा, सबके नाम लेती है। उसकी कोई सहेली है जो रब्बा का नाम लेती है और वो सभी का नाम लेके वो कहती है, भगवान से प्रार्थना करती है कि मुझे लिखवा ही दो, वो जो लिखना चाहती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उसकी आँखें भर आए। क्यों भर आए? क्यों शायद वह जो लिखना चाहती है वो लिख नहीं पा रही है और उसकी मदद करने वाला कोई नहीं है, वो ऐसा कहती है, ठीक है। लेकिन वह रोककर समय बर्बाद नहीं करना चाहती थी, इसलिए जैसे तैसे लिखने ही लगी, ठीक है। प्रधानमंत्री जी, यानी ये खत जो है लड़की किसको लिखना चाहती है बच्चों? प्रधानमंत्री को खत लिखना चाहती है, ठीक है। मैंने सुना है बंधुआ मजदूरों को उनके मालिक से छुड़ाया जा रहा है।
मुझे भी छुड़ा दीजिए ना, मेरी पढ़ाई नहीं हो सकी है। पप्पा कहते हैं, बाद में देखा जाएगा। तो वह प्रधानमंत्री को यह बात लिखती है कि बंधुआ मजदूरों को उनके मालिक से छुड़ाया जा रहा है। तो बंधुआ मजदूर बच्चों, आप सभी लोग जानते होंगे किन्हें कहते हैं। तो बंधुआ मजदूर एक तरह से ये भी हो, होता है कि ऐसा मजदूर जो किसी से ऋण लिया होता है, ठीक है, मान लो किसी मालिक से वो ऋण लिया रहता है, उधार लिया रहता है, वो उधार नहीं चुका पाता है, तो उस उधार न चुकाने की स्थिति में वह अपने मालिक का के यहाँ काम करता है या सेवा देता है, ठीक है। तो ऐसे होते हैं बंधुआ मजदूर। या बंधुआ मजदूर इसे भी कह सकते हैं जो निश्चित अवधि के लिए किसी के यहाँ काम करने के लिए प्रतिबद्ध होता है, ठीक है, जो काम करता है, मजदूरी करता है। तो ये कह रही है मजदूरों को उनके मालिक से छुड़ाया जा रहा है। पापा कहते हैं बाद में देखा जाएगा, बाद में यानी कभी नहीं, मतलब मेरी पढ़ाई नहीं हो सकी। वो लिखना चाहती है कि वो मेरी पढ़ाई नहीं हो सकी, मतलब वो पढ़ना चाहती है, ठीक है, और वह पढ़ नहीं पा रही है क्योंकि उसके पापा का कहना है कि बाद में देखा जाएगा, और उसका कहना है कि बाद में देखे जाने का मतलब है कि मैं कभी नहीं पढ़ पाऊंगी। बारह की तो हो गई, बारह की तो हो गई मतलब मैं बारह साल की वह लड़की हो गई। मेरे तीनों भाई स्कूल जाते हैं, यानी उस लड़की के तीन भाई हैं जो तीनों क्या है बच्चों, वो स्कूल जाते हैं। सब मुझसे छोटे हैं, यानी कि उसके जो तीनों भाई हैं उससे छोटे, लेकिन वो स्कूल जाते हैं और ये बड़ी है तो भी स्कूल नहीं जाती है। बबलू जो मुझसे साल भर ही छोटा है, अपने जूठे बर्तन तक नहीं धोता, ठीक है। गुड्डू नौ साल का है, वह तो बबलू से भी ज्यादा काम चोर है, मतलब वह काम बिल्कुल नहीं करता है। मुन्नू सात साल का है, वह बेचारा अक्सर बीमार ही रहा करता है। रीता पांच साल की है, मतलब एक उसकी बहन भी है छोटी पांच साल की। मीता तीन की और छुटकी साल भर की, यानी कि इसकी एक छोटी बहन है, इसका नाम क्या है, रीता, जो कितने साल की है, पांच साल की। एक और छोटी बहन है मीता, उस कितने साल की, वो तीन साल की, और छुटकी जो अभी जस्ट एक साल की है, मतलब इतने सारे बच्चे। वह भी भात खाने लगी है। मैं दिन भर घर के कामों में लगी रहती हूँ। पप्पा कहते हैं मैं माँ से भी अच्छी रोटियां बनाने लगी हूँ, लेकिन माँ की तरह सब्जी नहीं बना पाती, सो रोज डांट सुनती हूँ। तो कहने का अर्थ है बच्चों, यहाँ पर करीब तीन भाई हैं और इसकी तीन छोटी बहन है और तीन छोटे भाई हैं और ये सबसे बड़ी है बारह साल की। और यह क्या करती है, घर के सारे काम करती है। देखिए यह रोटी भी बनाती है, सब्जी अच्छी नहीं बनाती इसलिए पिता से अपने डांट सुनती है, ठीक है। तो इसका कहना है कि भाई मुझसे छोटे हैं तो भी वो स्कूल जाते हैं और वो पढ़ना चाहती है, इसलिए वो प्रधानमंत्री को खत में लिखना चाहती है, वो लिख रही है। और देखिए यहाँ पर ये क्या कह रही है, मुझे भी छुड़ा दीजिए ना। इसका कहना है ये अपने आप को, यह जो लड़की है वो अपने आप को बंधुआ मजदूरों से उसने तुलना की है कि जैसे बंधुआ मजदूर को छुड़ाया जा रहा है, मैं भी एक बंधुआ मजदूर की ही जैसी हूँ जो दिन भर काम करती हूँ, मुझे भी यहाँ से छुड़वा दीजिए, उसका यह कहना है।
चलिए आगे देखते हैं। माँ कहती है, मैं बनाना नहीं चाहती सो बिगाड़ देती हूँ। बनाना नहीं चाहती मतलब ये जो उसके पापा बार बार डांटते हैं, सब्ज़ी अच्छा नहीं बनाती, उसके लिए कहती है कि ये बनाना नहीं चाहती इसलिए बिगाड़ देती है। लेकिन क्या करूँ, मुझसे हो ही नहीं पाता। सारे बर्तन मुझे ही मांजने पड़ते हैं, ठीक है? मुन्नू, रीता, मीता और अब छुटकी सबको मैं ही टांगती रही हूँ। टांगती रही हूँ मतलब गोद में उठाना, उन्हें खिलाना, उन्हें संभालना, वही करती आई है। सबके कपड़े भी मुझे ही धोने पड़ते हैं, ठीक है? एक काम से दूसरे काम के बीच सुस्ताने का भी मौका नहीं मिलता। फिर भी सब कहते हैं गुड्डी धीमर है, ठीक है? यानी कि इस लड़की का नाम क्या है? गुड्डी नाम है, ठीक है? और ये कहती है कि घर के सारे काम मुझे ही करने पड़ते हैं और मुझे सुस्ताने का भी समय नहीं मिलता मतलब आराम करने का भी समय नहीं मिलता है। पर साल के पहले, पर साल मतलब बच्चों पिछला साल तो पर साल के पहले वाले साल मतलब पिछले के पिछले साल, ठीक है? मामा जी की जिद पर मेरा नाम स्कूल में लिखवाया गया था तो मामा जी ने ही जिद करके नाम लिखाया था। इसका अर्थ हुआ कि इसके माँ बाप ने इसका नाम तक स्कूल में नहीं लिखवाया था। एक महीने ही तो जा पाई, उसी समय छुटकी हो गई, सो माँ अकेले घर नहीं चला पाई, मुझे स्कूल छोड़ देना पड़ा, ठीक है? तो एक साल के बाद इसकी सबसे छोटी वाली बहन पैदा हुई, जिस वजह से इसे स्कूल छोड़कर घर के कामों में हाथ बटाना पड़ा। मैंने माँ से कहा था, मुझे भी पढ़ने दो। पप्पा ने सुना तो बोली कि जैसे घर ही में ककहरा सीखा है, वैसे ही आगे भी कुछ पढ़ ले, लेकिन घर में मुझे कौन पढ़ाएगा और कब? मैं अपनी मर्ज़ी से स्कूल जा नहीं सकती, किसी से कुछ कह नहीं सकती। क्या यह सच है कि बंधुआ मजदूरों को छुड़ा दिया गया है? तो मुझे भी छुड़वा दीजिए ना। तो ये बच्ची बहुत ही आस लगा के एक चिट्ठी लिख रही है और ये कह रही है कि वो अपनी मर्ज़ी से स्कूल नहीं जा सकती, किसी से कुछ कह नहीं सकती और वह ये बात कहीं इसने सुना है कि बंधुआ मजदूरों को छुड़वा दिया गया है और वह यह चिट्ठी के द्वारा प्रधानमंत्री जी को कहना चाहती है कि वह उसे भी छुड़वा दे, ठीक है? तो यहाँ पर इसने लिखा चिट्ठी में कि छुड़वा दीजिए ना, आपकी बेटी गीता गुड्डी, ठीक है? और नीचे इसने लिखा है आपकी बेटी गीता गुड्डी, ठीक है? तो उसका गीता नाम है और घर में शायद प्यार से उसे गुड्डी बुलाते हैं। फिर क्या है देखते हैं आगे। हाय, पप्पा तो आ गए। गुड्डी ने झट से चिट्ठी मोड़ कर छिपा ली, लीड को फिर खाट के नीचे ही फेंक दिया और दौड़ पड़ी। जल्दी दरवाज़ा नहीं खुला तो पप्पा बिगड़ने लगते हैं, यानी कि पापा उसके दरवाजे पर आ गए होंगे, खटखटा रहे होंगे और ये सब कुछ छिपा के जल्दी से जाती है दरवाज़ा खोलने के लिए। माँ कहाँ है? सोई है बरामदे में। वह कह हकलाकर बोली, जैसे चोरी करके करते पकड़ी गई हूँ, जा चाय बना ला, ठीक है। तो आ, उसके पिता ने पूछा माँ कहाँ है, तो उसने बताया कि बरामदे में माँ सोई है और वो ये कहते कहते हकलाने लगी, ठीक है। तो उसको मतलब जैसे कि उसकी चोरी किसी ने पकड़ ली हो।
तो पापा कहते हैं, जा चाय बना ला। बनवा लो, चाय बनवा लो। जितने दिन प्रधानमंत्री जी मुझे नहीं छुड़वा देती, उतने दिन खटवा लो, ठीक है? तो ये आस में वो चिट्ठी लिखती है कि प्रधानमंत्री जी उसको छुड़वा देंगे, इस घर से, बंधुआ मजदूरी से उसको छुड़वा देंगे, जो वो सोच रही कि बंधुआ मजदूरी जैसा वो कार्य कर रही है। तो वो कह रही है, खटवा लो। खटवा लो मतलब जितना भी चाहे काम करवा लो, मेहनत करवा लो। बस अब सबको आँख बचाकर पता लिख लेना है, ठीक है? तो मतलब सबकी आँख बचाकर मतलब कि सब लोगों से छिपकर उसे लिफाफे पे क्या लिख लेना है? पता लिख लेना है। और टिकट टिकट कहाँ से लाऊं? बिना टिकट के ही भेज देती हूँ। वे तो समझ ही जाएँगे, मेरे लिफाफे को खोलने के पहले ही मेरी हालत भांप जाएँगे। तो उस, वो कहती है कि मैं पता लिख लूँगी, सब लोगों से आँख बचाकर मतलब छिप छिपा के मैं पता लिख लूँगी। फिर उसे ध्यान आता है टिकट टिकट कहाँ से लाऊं, तो फिर वो सोचती मैं बिना टिकट के ही भेज दूँगी, प्रधानमंत्री जी तो समझ ही जाएँगे। और लिफाफा खोलने के पहले ही वह भांप जाएँगे, भांप जाएँगे मतलब हालत भांप जाएँगे, मतलब वो समझ जाएँगे कि क्या स्थिति है। माँ बाप के लिए चाय बना, माँ बाप के लिए चाय बनाकर ले जाते हुए उसके पैरों में फुर्ती सी आ गई और मन आनंद से भर गया। उसे लगने लगा जैसे उसकी मुक्ति की घोषणा में अधिक दिन बाकी नहीं है, ठीक है। तो जब वो चाय बनाकर जा रही थी लेकर अपने माता पिता को, अपने माँ बाप के पास, तो उसके पैरों में फुर्ती आ गई। वो जल्दी जल्दी, फुर्ती मतलब बहुत फुर्ती में चलने लगी और वह ऐसा कल्पना कर रही थी, उसे अच्छा लग रहा था कि अब तो मैंने चिट्ठी लिख दी है, मैं भेज दूँगी और प्रधानमंत्री जी मुझे छुड़वा लेंगे। और यही सोच से, इसी कल्पना से वो क्या आनंद, मतलब बहुत वो आनंद से भर गई थी, ठीक है, आनंद से भर गई थी। और उसे लग रहा था कि मुक्ति की घोषणा, मतलब मुक्ति मतलब यहाँ से वह छूट जाएगी, उसे पढ़ने की आजादी मिल जाएगी, अब उसे काम करना नहीं पड़ेगा। यह सोच के वह सोचती है कि अब ज्यादा दिन बाकी नहीं है, ठीक है। तो यह कहानी है एक लड़की गीता गुड्डी की, जो घर के कामों में उलझी रहती है, दिन भर घर के काम करती है, अपने छोटे भाई बहन को संभालती है। उसके माता पिता उसे नहीं पढ़ाना चाहते, नहीं पढ़ने देते हैं और वह पढ़ना चाहती है, कुछ बनना चाहती है, ठीक है। तो जन्म बाधा इस जो शीर्षक है इस कहानी का, तो यह जो शीर्षक है बच्चों जन्म बाधा, इसका अर्थ यह हुआ इस कहानी के रेफरेंस में, इस कहानी के माध्यम से जन्म बाधा का जो अर्थ हुआ यह वह यह हुआ कि क्या लड़की का जन्म लेना ही एक बाधा है, ठीक है। लड़की के रूप में जन्म लेना ही क्या समाज में एक बाधा है। आज तो, आज के युग में अगर देखा जाए तो लड़कियों को पढ़ने का मौका मिल रहा है, लड़कियाँ पढ़ रही हैं, आगे बढ़ रही हैं और हर क्षेत्र में लड़कियाँ अच्छा कर रही हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अभी बहुत सारा तबका ऐसा है, बहुत जगह ऐसी है जहाँ लड़कियों को पढ़ने की पूरी आज़ादी नहीं मिल पाती। कक्षा पांचवी, कक्षा आठवीं या कक्षा दसवीं तक ही लड़कियाँ पढ़ाई छोड़ देती हैं, घर वाले नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है? तो आज भी बहुत जगह स्थिति अच्छी नहीं है, लड़कियाँ पूरी तरह से आज़ाद नहीं है पढ़ने के लिए। तो इस कहानी का या टाइटल या जो शीर्षक, इसका अर्थ यही है कि क्या लड़की के रूप में जन्म लेना ही एक बाधा है, ठीक है? तो ये हमने कहानी पढ़ ली। नेक्स्ट वीडियो क्लास में बच्चों हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर करेंगे।